पीपल एंड हिस्ट्री के लेटिस बायग्रफी अलर्ट के लिए बेल आइकोन दबाना ना भूलें यह कहानी है एक ऐसे इंसान की जिसे देख के लगता है कि वक्त थम गया है सदा बहार जवाने लिए यह अपने चहरे पर फिरता रहता है रोमैंस की गलियों में सूपर मॉडल मिलिन सोमन मिलिन सोमन का जन्म हुआ स्कॉटनेंड ग्लासगो में इनका परिवार इंगलिंड में लंडन के नजदीक रहाग करता था वहाँ पर मिलिन सोमन तकरीबन साथ बरस तक रहे और उसके बाद इन्होंने रुख किया हिंदुस्तान की तरफ शहर मॉंबई जगा दादर साल सनने सबहतर इनके पिता प्रभाकर सोमन एक नुक्लियर साइंटिस्ट रहे जो की बिए आर्सी के साथ काम करते थे बिए आर्सी मतलब भाबा एटोमिक रिसर्ट सेंटर इनकी मां उशा एक बायोकेमिस थी जो विल्सन कॉलिज मॉंबई में पढ़ाया करती थी मिलिन सोमन की दो बहने हैं मिलिन सोमन की दादा दादी दॉक्टर्स थे और नाना नानी भी दॉक्टर्स थे एक बड़े ही अनोखे पड़े लिखे परिवार से मिलिन्ट सोमन का तालुक है इन्होंने भी खुब पढ़ाई की मुंबई के दादर इलाके की स्कूल डॉक्टर इंटोनिय दास सिल्वा हाई स्कूल से और फिर जूनर कॉलेज अप कॉमस में जबाद हेरान करती है कि इन्होंने इलेक्ट्रिकल एंजिनेरिंग में डिप्लोमा कंप्लीट किया था एमेट साबू सिदिक पॉलिटेखनिक बाइखला से पर एंजिनेरिंग करने के बाद भी मिलिन सोमन को लगा कि वो बहुत पैसे ना कमा पाएंगे इसलिए सन 1988 के आते आते ये एक मॉडल बन गए और उसके बाद 1992 में अलिशा चनाय के म्यूजिक विडियो मेड इन इंडिया में ये नजर आए धीरे धीरे ये टीवी चैनल्स की तरफ बढ़े और टीवी सीरीज कैट्टिन व्योम में ये नजर आने लगे 2000 के दशक के शुरुआत तक ये फिल्मों में नजर आए 16 दिसंबर, पचाई किली, मुतुचारम, पाईया, अगनी वर्शा, रूल्स, प्यार का सूपर हिट फॉर्मूला और ये फेहरे स्वाकी लंबी है हिंदी अंग्रेजी फिल्मों के साथ-साथ इन्होंने मराटी फिल्म गंध में भी काम किया ये फॉर्ण फिल्म्स में भी नजर आते रहे, स्वीडिश फिल्म आन ता नाइक टेंपलर, जिसमें इन्होंने सलाओ दिन का रोल प्ले किया था मिलिन सोमत के ओपर एक कोट केस भी हुआ था, जिसके बाद एक और कोट केस हुआ, हरकत ही कुछ ऐसी थी इनकी पुरानी गॉल्फिंड मदू सपरे के साथ ये नजर आये थे, निर्वस तरस सिर्फ जूते पहने हुए और एक अजगर लपेटा हुआ था कुछ लोगों ने मजाख वड़ा के ये भी कहा था, कि केस तो अजगर पे होना चाहिए, क्योंकि अजगर ने तो जूते भी नहीं पहन रखे थे मदू सपरे के साथ इनका रिष्टा बहुत लंबा चला, और तक्रीबन 14 वरस तक वो केस भी चला अंत में मिलिन सोमन बरी कर दिये गए, कोट केस से भी और मधू सपरे के प्यार से भी, मधू सपरे भी अपने जमाने की बहुत होट एंड सिजलिंग मॉडल रही मिलिन सोमन 20 मई सन 2012 को लिमका रिकॉर्ट होल्डर बन गए, 1500 किलूमेटर दोड़े थे ये 30 दिन में, ये एक बड़े जबर्दस स्पोर्ट्समैन है और 10 साल की उमर में ही इन्होंने स्टेट अव महराष्टा को रेप्रेजिंट करना शुरू किया था नाशनल स्ट्वेमिंग चैंबिंशिप में ये पहुंचे थे और ये टाइटल लगा थार 4 साल इन ही के पास रहा 1984 में ये साउट एशिन गेम्स में भी गए थे भारत का प्रतिन धित्व करते हुए मिलिंग जोमन अलग-अलग मैराथॉन भाग चुके हैं और बहुत से टाइटल जीत चुके हैं इनके निजी जीवन की तरफ रुख करें तो ये तो सब जानते हैं कि मधू सफरे के साथ इनका एक गहरा रिष्टा रहा और रिष्टा किस तरह से आजाद था वो एक जूते के याड़ में भी नज़र आया था जहां पर ये दोनों ही निर्वस्तर नज़र आये इनका वेवा हुआ था एक फ्रेंच अभीनेत्री माईली यामपनोई से 2006 की फिल्म वैली ओफ फ्लावर्ज में इन दोनों की मुलाखात हुई थी कुछ वरस तक ये शादी चली और उसके बाद सन 2009 में इन दोनों का तलाख हुआ पर मिलिन सोमंद रोमैंस की रहा पर इतनी आसानी से रुख नहीं सकते थे जब ये 50 प्लस हो गए तब 20 प्लस एक लड़की इनकी जिंदगी में आई वो लड़की हवा में बाते करती थी मतलब एर हॉस्टेस ये दोनों अकसर साथ नजर आते रहे कुछ लोगों ने कहा कि 50 की उमर और 20 की लड़की ये तो बात नहीं चलीगी लेकिन मिलिन्सोमन हमेशा कुछ ने कुछ अलग करते आए हैं और इनके खुबसूरती देखकर कोई कह नहीं सकता कि ये जरा भी बुढ़े हुए हैं जवादिल जवाए रादे वाले मिलिन्सोमन हमेशा हमेशा के लिए याद रखे जाएंगे महान प्रतिभाओं की अनोखी दास्ताने जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपल एंड हिस्ट्री